वेलकम बैक दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे कि Rubik's Cube की फर्स्ट लेयर को कैसे सॉल्व करते हैं। सो Rubik's Cube की फर्स्ट लेयर सॉल्व करने के लिए मैंने ये प्रोसेस दो पार्ट्स में डिवाइड की है। सो, ये वीडियो इसका फर्स्ट पार्ट है। सो, उससे पहले मैं इस Rubik's Cube को स्क्रैम्बल कर देता हूँ। सो, ये जो मैंने क्यूब स्क्रैम्बल कर दिया है, अब हम इसकी फर्स्ट लेयर करना सीखेंगे। जैसे कि मैंने पहले वीडियो में देखा था, हम वाइट कलर को अपनी फर्स्ट लेयर यानी कि बेस लेंगे। आप कोई भी कलर ले सकते हो, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप वाइट कलर ही लें। सो फर्स्ट लेयर कंप्लीट करने में दो प्रोसेसेस होती है। फर्स्टली हमें एक White Cross बनाना होता है। White Cross मतलब कि वाइट के सब कलर्स यहाँ पे ऐसे प्रॉपरली अलाइंड होंगे। सो फर्स्ट लेयर सॉल्व करने में फर्स्ट स्टेप हमारी है कि हम यहाँ पे एक White Cross बनाएंगे कुछ ऐसा। सो, ये आप देख सकते हैं कि ऐसा White Cross हमें फर्स्ट बनाना होता है। अब ऐसा मत कीजिए कि आप बस White Cross बना रहे हैं। सो, एक ये एच पीस से हमने देखा था, एच पीस के दो कलर होते हैं, तो ये दूसरा कलर उसके सेंटर पीस के साथ मैच होना चाहिए। यहाँ पे ब्लू ब्लू के साथ मैच हो रहा है, यहाँ पे ऑरेंज ऑरेंज के साथ मैच हो रहा है, वैसे ही ग्रीन और रेड अपने अपने सेंटर पीसेस के साथ मैच हो रहे हैं। तो फर्स्टली हमें ऐसा एक क्रॉस बनाना होता है। सो, अब मैं आपको बताता हूँ कि ये क्रॉस कैसे बनाते हैं। वो प्रोसेस बहुत ही ईजी है, चलिए देखते हैं। तो ये वापस हमारे पास एक स्क्रैम्बल्ड क्यूब है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें ऐसे एक रेड क्रॉस बनाने के लिए सारे वाइट एजेस को इस येलो साइड पे लाना होता है। हमने एजेस देखे थे क्या होते हैं, दो कलर वाले पीसेस। सो जैसे ये एक वाइट एज है, ये एक वाइट एज है, एक और वाइट एज है और ये एक वाइट एज है, टोटल चार वाइट एजेस है। सो इन सब एजेस को हमें इस येलो साइड पे लाना होता है, जिससे कि ये वाइट कलर ये येलो पीस के साथ मैच हो जाए। सो, इस केस में हमें पहले से ही एक एज मिल चुकी है। इसको करने के लिए कोई भी algorithms नहीं लगते। ये केस बहुत ही इंट्यूटिव है। इंट्यूटिव मतलब क्या? इंट्यूटिव मतलब कि इसको कोई algorithms नहीं होते हैं, इसको हमें अपने खुद के लॉजिक से सॉल्व करना होता है। सो, चलिए हम हम देखते हैं कि इस सो, इस एग्जाम्पल में हम देख सकते हैं कि ये एक वाइट एज हमें ऑलरेडी सॉल्व मिली है। सो uh, ये करेक्ट केस है कि ये येलो कलर है, उसके बाजू में एक वाइट एज होनी चाहिए, कॉर्नर की ज़रूरत नहीं है, एज होनी चाहिए। तो इसी एज की तरह हमें और बाकी ये तीन एजेस भी येलो के बाजू में लाने हैं। ये बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, इसके लिए बस हमें अपना लॉजिक यूज़ करना है। सो, अब हम देखेंगे कि पहले तो हम एक वाइट एज ढूंढेंगे। सो, इधर मुझे एक वाइट एज मिल रही है। अब इस वाइट एज को मुझे इस येलो पीस के, येलो सेंटर पीस के बाजू में लाना है इस पीस के तरफ। सो, अब मैं मेरा कॉमन सेंस यूज़ करके देखूंगा तो अगर मैंने ये पीस ऐसे ऊपर लाया तो भले ये पीस बाजू में आ रहा है लेकिन वाइट कलर येलो कलर के बाजू में नहीं आ रहा है। ये सबसे इम्पोर्टेंट है, वाइट कलर येलो कलर के बाजू में आना चाहिए। सो, ये पीस ऐसा था तो मैं थोड़ा दिमाग लगा के देखूंगा कि कैसे जा सकता है। सो, मैं क्या करूंगा कि इसको पूरा ऊपर लाने की जगह थोड़ा एक नीचे लाऊंगा और इसके बाद हम अपने लॉजिक से देख सकते हैं कि ये वाइट पीस को येलो के बाजू में लाने के लिए मुझे बस इसको ऊपर लेके आना है। सो, दो एजेस हो गए हमारे। ये कलर छोड़िए, इसका मत देखिए, बस येलो के बाजू में एक वाइट एज आना चाहिए। सो, अब मैं तीसरे एज को ढूंढते हैं हम वाइट एज को। सो, मुझे दिख रहा है ये यहाँ पे तीसरा वाइट एज है। तो अगर अब इस, इस एज को मुझे येलो के बाजू में लाना है तो मैं पहले दिमाग लगा के क्या करूँगा, इसको ऊपर लाऊंगा। पर जब मैं ये पीस ऊपर ला रहा हूँ हमें दिखाई देता है कि ये हमारा पहले जो हमने पीस लाया था, आपको याद होगा ये पहले हमने पीस लाया था, वो बिगड़ रहा है ये ऊपर लाने से। सो मैं सिंपली थोड़ा कॉमन सेंस लगा के ऐसे कुछ करूँगा जिससे ये दो पीसेस भी डिस्टर्ब ना हो और ये तीसरा एज भी यहाँ पे ऊपर आ सके। सो मैं क्या करूँगा, ये दोनों पीसेस को बाजू में लूँगा और इसको ऊपर लाऊंगा। देखा आपने? सो ये तीन एजेस हमारे हो गए हैं। बस एक लास्ट एज ढूंढना है, जल्दी से ढूंढ लेते हैं। ये मिल गया। सो ये एक और एज है यहाँ पे। सो ये वाइट एज मुझे येलो के बाजू में लाना है। सो अगर मैं ऐसा करूँगा डायरेक्टली तो ये बाजू में तो आ रहा है लेकिन ये डिस्टर्ब हो रहे हैं तीन पीसेस। सो मैं क्या करूँगा, ये वाली जगह खाली है तो मैं इसको पहले इसके पास लाऊंगा और फिर इसको ऊपर लाऊंगा। अब आप देख सकते हैं कि ये चारों एजेस येलो के बाजू में आ गए हैं। सो ये हमारा फर्स्ट स्टेप होता है करने के लिए। अब White Cross बनाने, इसके बाद White Cross बनाना बहुत बहुत इजी है, चार साल का बच्चा भी कर सकता है। सो अब हम क्या करेंगे कि एक एक पीस लेंगे। सपोज मैंने ये लिया वाइट और ग्रीन का। सो अब हम क्या करेंगे, ये ग्रीन कलर है ना, इसको हम इसके सेंटर पीस के साथ मैच करेंगे। सो अभी ये ग्रीन और ऑरेंज है, ये मैच हो रहा है, नहीं हो रहा है। सो मैं इसको थोड़ा एक बाजू में लूँगा। सो अभी ग्रीन और ब्लू है, ये मैच हो रहा है, नहीं हो रहा है। सो मैं एक और बार घुमाऊंगा, ये ग्रीन और रेड है, मैच हो रहा है, अभी भी नहीं हो रहा है। सो मैं एक और बार घुमाऊंगा, तो अभी ग्रीन और ग्रीन, अब ये मैच हो गया। सो एक बार ये मैच होना हो जाने के बाद हमें इसको नीचे ढकेल देना है। तो नीचे कैसे ढकेलेंगे, बस ऐसे दो बार करेंगे। बहुत इजी प्रोसेस है। हमने देखा, हमने ये मैच कर दिया, फिर हमने इसको नीचे ढकेला।
सो, एक हो गया। अब यही प्रोसेस हमें बाकी सब के साथ भी करना है। चलिए जल्दी से कर देते हैं। सो, ये वाइट और ब्लू है। पहले मैं ब्लू को उसके सेंटर पीस के साथ मैच करूँगा। ब्लू और ऑरेंज मैच हो रहा है, नहीं हो रहा है। एक बाजू में लेके आऊँगा। ब्लू और ब्लू मैच हो रहा है, हो रहा है। तो मैच होने के बाद क्या करना है, हमें इसको नीचे ढकेलना है। आप सिंपल लैंग्वेज में समझो, नीचे ढकेलना है मतलब मुझे इसको नीचे लेके जाना है। सो मैंने इसको नीचे लगे। अब ये हमारे दो एजेस हो गए परफेक्टली। देखिए इधर भी वाइट है और ग्रीन के साथ ग्रीन है। सो इनके कलर्स उनके सेंटर पीस के साथ मैच कर रहे हैं जो होने चाहिए। सो तीसरा ये मैं ये वाला एज लेता हूँ। सो ये हमें ऑलरेडी मैच हो चुका मिला है, तो ये बहुत इजी है, बस इसको नीचे ढकेल देना है। सो ये अगला वाला एज है। सो ये ऑरेंज ग्रीन मैच नहीं हो रहा है, <clears throat> ऑरेंज और ऑरेंज मैच हो रहा है, तो मैच होने के बाद हम ढकेल देते हैं। सो इसी के साथ हम अब आप देख सकते हैं कि हमारा क्रॉस बन चुका है और ये सब पीसेस भी उनके सेंटर पीस के साथ मैच कर रहे हैं। तो इसी के साथ हमने सीखा कि क्रॉस कैसे सॉल्व करते हैं। सो अगले वीडियो में हम इसी के कुछ एक तीन चार एग्जाम्पल सॉल्व्स देखेंगे जिससे कि आपको हेल्प होगी।